हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास 11th की NCERT HISTORY का CHAPTER 2 का अगला पार्ट देखने जा रहे हैं और आज हम जो है बात करेंगे शहरी जीवन की। लेखन कला के बारे में हम जो है डिटेल वे में स्टडी कर चुके हैं और आज हम डिटेल वे में पढ़ेंगे शहरी जीवन। यानी कि मैं अगर आपको थोड़ा सा बताने का प्रयास करूँ शहरी जीवन मेसोपोटामिया के, तो आपको मैंने बताया था दजला और फरात नदी, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि दजला और फरात नदियों के बीच जो है ये प्रदेश इराक गणराज्य का हिस्सा है था, है ना। और शहरी जीवन की शुरुआत भी इसी सभ्यता से हुई थी, है ना। तो शहरी जीवन की शुरुआत कहाँ से हुई? मेसोपोटामिया से। और मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है अपनी संपन्नता, शहरी जीवन, विशाल और जो है समृद्ध साहित्य, गणित, खगोल, इन सब के लिए प्रसिद्ध है। और जो है चलिए आज हम शहरी जीवन के बारे में डिटेल में स्टडी करते हैं। अब देखिए, जो हमने पिछले पार्ट में देखा है, हमें इससे ये पता चला है कि नगरों की जो सामाजिक व्यवस्था है, ठीक है, इसमें एक उच्च और संभ्रांत वर्ग का प्रादुर्भाव हो चुका था, यानी कि वो शामिल हो चुके थे। धन दौलत का जो ज़्यादातर हिस्सा था वो समाज के एक छोटे से वर्ग में केंद्रित था, ठीक है। और ये जो बात है ना, इस बात की पुष्टि जो है इस तथ्य से होती है कि जो बहुमूल्य चीज़ें होती थी, जैसे कि आभूषण हो गया, सोने के पात्र हो गए, सफ़ेद सीपियाँ हो गई, लाजवर्द मणि, जड़े हुए लकड़ी के वाद्य यंत्र हो गए, सोने के सजावटी खंजर हो गए, ठीक है। तो ये जो विशाल मात्रा में थी ना इनकी, तो ये उर में राजाओं और रानियों की कुछ कब्रों और समाधियों के साथ दफनाई गई मिली है। लेकिन ये तो हुई बड़े लोगों की बात, आम लोगों की स्थिति क्या थी इसके बारे में भी हम देखते हैं। देखिए, जो कानूनी दस्तावेज हैं, जैसे कि विवाह हो गया, उत्तराधिकार हो गया, ठीक है, इन सब से संबंधित, इनसे जो है ये पता चलता है कि जो मेसोपोटामिया था, मेसोपोटामिया के समाज में एकल परिवार यानी कि न्यूक्लियर फैमिली को ही जो है आदर्श माना जाता था। हालांकि एक शादीशुदा बेटा और उसका परिवार जो है अक्सर अपने माता-पिता के साथ ही रहा करते थे और पिता जो है परिवार का मुखिया होता था। और हमें विवाह की प्रक्रिया या विधि के बारे में कुछ जानकारी मिली है और विवाह करने की इच्छा के बारे में घोषणा की जाती थी। और क्या होता था कि जो वधू होती थी यानी कि जो दुल्हन होती थी, उसके माता-पिता उसके विवाह के लिए अपनी सहमति देते थे और उसके बाद जो वर पक्ष यानी कि दूल्हे पक्ष के लोग जो होते थे वो वधू को कुछ उपहार देते थे। तो जब जो है विवाह की रस्म जो है पूरी हो जाती थी ना, तब क्या होता था कि वर पक्ष और वधू पक्ष जो है दोनों पक्षों की ओर से उपहारों का आदान प्रदान किया जाता था और वो जो है एक साथ बैठकर भोजन करते थे। फिर क्या करते थे, फिर मंदिर में जाकर भेंट चढ़ाते थे। और जब नववधू यानी कि नवविवाहिता जो है को उसकी सास लेने आती थी, तब वधू को उसके पिता द्वारा उसकी दाय का हिस्सा दे दिया जाता था।
और पिता का घर, पशुधन, खेत, ये सब जो है पुत्रों को मिलते थे। अब आइए इसके बारे में बात करते हैं उर नगर के बारे में, ठीक है। तो देखिए ये जो है ऐसे नगरों में था जो सबसे पहले खुदाई की गई थी जिस नगर की, और उर जो था ना, उर उर नगर का नाम है, तो ये मेसोपोटामिया का ऐसा नगर था जिसके साधारण घरों की खुदाई जो है 1930 के दशक में सुव्यवस्थित ढंग से की गई। अब उसमें टेढ़ी मेढ़ी और सकरी गलियां पाई गईं, और जिससे ये भी पता चलता है ना कि जो पहिए वाली गाड़ियां होती थी वहाँ के अनेक घरों तक नहीं पहुँच सकती थी, ठीक है। अनाज के बोरे, ईंधन के गट्ठे संभवतः गधे पर लाद कर घर लाए जाते थे। पतली और घुमावदार गलियों और घरों के जो है भूखंडों का एक ऐसा आकार ना होने से ये जो है निष्कर्ष निकलता है ना कि जो जो वहाँ की गलियाँ थी, ठीक है, गलियों के किनारे जल निकासी के लिए उसी तरह की नलियाँ नहीं थी जो नालियाँ होती थी जैसे कि उनके समकालीन नगर मोहनजोदड़ो में पाई गई थी, बल्कि जो जल निकासी का पोर्शन था, जो नालियाँ थी और मिट्टी की नलिकाएं उर नगर के जो है घरों के भीतरी आंगन में पाई गई हैं, ठीक है। और जिससे ये जो है ये चीज समझी जाती थी कि जो घर की छत होती थी, छत की ढलान भीतर की ओर होता था और वर्षा का पानी जो है निकास नालियों के माध्यम से भीतरी आंगनों में बने हुए हौजों में ले जाया जाता था। अब देखिए शायद ये इसलिए किया गया होता था ना कि एक साथ तेज वर्षा जो है यानी कि तीव्र वर्षा जो है आने पर घर के बाहर कच्ची गलियां बुरी तरीके से कीचड़ से ना भर जाए। और फिर भी जो है ऐसा प्रतीत होता है कि लोग जो है अपने घरों का जो सारा कूड़ा कचरा होता था वो बाहर कर यानी कि गलियों में डाल दिया करते थे झाड़ू लगा के, ठीक है। और जहां वो जो है आने जाने वाले लोगों के पैरों के नीचे आता था और इस प्रकार जो बाहर कूड़ा डालने रहने से जो है गलियों की सतह होती थी वो ऊपर ऊंची ऊंची उठ जाती थी, जिसके कारण कुछ समय बाद जो है घरों की दहलीजों को भी ऊंचा उठाना पड़ता था और ताकि क्या हो कि वर्षा के बाद जो है कीचड़ बहकर घरों के भीतर ना आ सके। अब कमरों के अंदर रोशनी जो है खिड़कियों से नहीं बल्कि उन दरवाजों से होकर आती थी जो आंगन में खुला करते थे। कहाँ खुला करते थे? आंगन में खुला करते थे। और इससे जो है घरों और परिवारों में गोपनीयता यानी कि प्राइवेसी भी बनी रहती थी। अब घरों के बारे में कई तरह के अंधविश्वास भी प्रचलित थे जिनके विषय में उर में पाई जाने वाली शकुन अपशकुन, ठीक है ना, अपशकुन चीज़ें सुने हुए होंगी आपने, तो इन संबंधी पट्टिकाओं पर लिखी मिलती हैं। जैसे देखिए घर की दहली ऊंची उठी हो तो वह धन दौलत लाती है, सामने का दरवाज़ा अगर किसी दूसरे के घर की ओर ना खुला हो तो सौभाग्य लाता है। लेकिन अगर घर का जो है लकड़ी का मुख्य दरवाज़ा भीतर की ओर ना खुलकर बाहर की ओर खुले तो पत्नी जो है अपने पति के लिए यंत्रणा का कारण बनेगी। ये सारी चीज़ें धारणाएं थीं।
तो ये जो है शकुन अपशकुन की बातें थी, ठीक है। तो उर में क्या था कि नगरवासियों के लिए एक कब्रिस्तान था। क्या था? कब्रिस्तान था, जिसमें शासकों और जन साधारण की समाधियां पाई गई, लेकिन कुछ लोग साधारण घरों की फर्शों के नीचे भी दफनाए हुए गए थे। अब देखिए, अब जो है हम बात करते हैं पशुचारक क्षेत्र, यानी कि पशुपालन का क्षेत्र जो है एक व्यापारिक नगर, ठीक है। तो 2000 ईसा पूर्व के बाद जो मारी नगर था ये शाही राजधानी के रूप में खूब फला फूला। अब आपने ये देखा होगा कि मारी नगर जो है, जो मानचित्र 2 में हमने देखा है, मारी नगर जो है दक्षिण के उस मैदानी भाग में स्थित नहीं था जहां खेती की पैदावार भरपूर होती थी, बल्कि जो फरात नदी थी ना उसके ऊर्ध्वाधर पर जो है स्थित था, ठीक है। और मानचित्र में जो है विभिन्न रंगों में दिखाया भी गया है। ये देखिए, ये जो मानचित्र है इसमें क्या-क्या दिखाया गया है। ये जो ग्रीन वाला पोर्शन है ये भूमि के प्रत्येक वर्ष बाढ़ जो आता था बसंत के उत्तरार्ध में, और ये जो बिंदु बिंदु वाला पोर्शन है वो कृषि भूमि है। जो येलोइश पोर्शन है यानी कि पीला वाला भाग है ये चारागाह भूमि है, और जो ये भूरा वाला भाग है ये बसंत में चारागाह क्षेत्र है। आगे बढ़ते हैं, देखिए पशुचारकों को जब अनाज, धातु के औजारों, इन सब की जरूरत पड़ती थी ना, तब वे अपने पशुओं और उनके जो है पनीर, चमड़ा और मांस इन सब के बदले ये चीज़ें प्राप्त करते थे। अब बाड़े में जो जानवर रखे जाते थे इनके गोबर से बनी खाद भी किसानों के लिए बहुत उपयोगी होती थी। आप सभी को पता है कि खाद जो है वो नेचुरल फर्टिलाइज़र का काम करता है, ठीक है, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। फिर भी किसानों और जो है गरड़ियों के बीच कई बार झगड़े हो जाते थे। अब गरड़िए जो होते थे वो कई बार अपनी भेड़ बकरियों को पानी पिलाने के लिए बोए गए खेतों से होकर गुजरते थे, तो भाई खेत का नुकसान होगा ना, जिससे किसान की फसल को बहुत नुकसान पहुंचता था। अब ये गरड़िए जो होते थे ये खाना बदोश होते थे और कई बार किसानों के गांवों पर हमला बोलकर उनका जो है इकट्ठा किया गया जो माल होता था वो लूट लिया करते थे। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो कई बार ऐसा भी होता था ना कि बस्तियों में जो रहने वाले लोग होते थे वो भी इन पशुचारकों का रास्ता रोक लेते थे और उन्हें अपने पशुओं को नदी नहर तक नहीं ले जाने देते थे। तो अगर हम मेसोपोटामिया के इतिहास पर नज़र डालें तो हमें ये पता चलेगा कि वहाँ के जो कृषि थे, कृषि से समृद्ध हुए मुख्य भूमि प्रदेश में यायावर समुदायों के झुंड में झुंड जो है पश्चिमी मरुस्थल से आते रहते थे। और ये गरड़िए जो होते थे ये गर्मियों में अपने साथ इस उपजाऊ क्षेत्र में बोए हुए खेतों में अपनी भेड़ बकरियां ले आते थे। और ये समूह जो होते थे, गरड़िए जो होते थे, फसल काटने वाले मजदूरों और भाड़े के सैनिक के रूप में आते थे और समृद्ध होकर यहीं पर बस जाते थे।
अब उनमें से कुछ ने तो अपना खुद का शासन स्थापित भी कर लिया, शक्ति प्राप्त कर ली। और ये खाना बदोश लोग जो थे, अक्कदी, एमोराइट, असीरियाई, आर्मेनियन, ये सब जाति के थे, ठीक है। अगले जो है पार्ट में हम देखेंगे इसको। तो मारी के राजा एमोराइट जो थे समुदाय के थे और उनकी पोशाक वहाँ के मूल निवासियों से बिल्कुल भिन्न थी और उन्होंने मेसोपोटामिया के देवी देवताओं का आदर नहीं किया, बल्कि स्टेपी क्षेत्र के देवता डैगन के लिए मारी नगर में एक मंदिर भी बनवाया। और इस प्रकार जो मेसोपोटामिया का समाज था और वहाँ की संस्कृति थी वो भिन्न भिन्न समुदायों के लोगों और संस्कृतियों में खुली थी। और संभवतः ये हुआ होगा कि जो जातियाँ थी, विभिन्न प्रकार के समुदाय थे, इन लोगों में परस्पर मिश्रण से ही वहाँ की सभ्यता की जीवन शक्ति जो है वो उत्पन्न हुई। अब ये आप लोग देख लीजिए, मारी में जिमरिलिम का राजमहल देखिए किस प्रकार बना गया है। यहाँ सभागृह, बाहरी आंगन है, ये भीतरी आंगन है, है ना, यहाँ पे कुआं है, ये प्रवेश द्वार है। और किस प्रकार जो है यहाँ पे सिंहासन कक्ष है जहाँ पे राजा सिंहासन जो है करता था, ठीक है। यहाँ पे लिपिक कार्यालय, बेंचों और मिट्टीदानों के साथ मिट्टीदानों की पट्टिकाएं रखी गई हैं, ठीक है, विभिन्न प्रकार की पट्टिकाएं दिख रही हैं। और ये जो है जिमरिलिम मारी का राजमहल रसोई घर है, ठीक है, ये शौचालय और स्नान गृह है। तो ये सारी चीज़ें देखिए। मारी के राजाओं को सदा सतर्क और सावधान रहना पड़ता था। विभिन्न जनजातियों के चरवाहों को राज्य में चलने फिरने की इजाज़त तो थी, लेकिन उन पर कड़ी नज़र रखी जाती थी। राजाओं और उनके पदाधिकारियों के बीच पत्र व्यवहार में अक्सर इन पशुचारकों की गतिविधियों और शिविरों का उल्लेख किया जाता था। और एक बार ना एक पदाधिकारी ने राजा को लिखा था कि उसने रात को बार-बार आग से किए गए ऐसे संकेतों को देखा जो एक शिविर से दूसरे शिविर में भेजे गए थे, और उसे जो है संदेह था कि किसी जो है छापे या हमले की योजना तो नहीं बनाई जा रही है। तो मारी नगर जो था एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यापारिक स्थल पर स्थित था, जहां से होकर लकड़ी, तांबा, रागा, तेल, मदरा और कई जो है अन्य किस्म के जो है माल नावों के जरिए फरात नदी के रास्ते दक्षिण और तुर्की, सीरिया, लेबनान इन ऊंचे इलाकों के बीच ले जाया जाता था। तो मारी नगर जो है व्यापार के बल पर समृद्ध हुए शहरी केंद्र का एक बहुत अच्छा उदाहरण है, ठीक है। और दक्षिणी नगरों को घिसाई, पिसाई के पत्थर, चक्कियाँ, लकड़ी, शराब और तेल के पीपे ले जाने के लिए जलपोत मारी में रुका करते थे। और मारी के अधिकारी जो होते थे वो जलपोत पर जाया करते थे, उस पर लदे हुए सामान की जांच करते थे, ठीक है, और उसे आगे बढ़ने की इजाज़त से पहले उसमें लदे माल की कीमत का लगभग दस प्रतिशत प्रभार जो है उससे वसूल करते थे। और जो जौ है, जौ एक विशेष किस्म की नौकाओं में आता था। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये है ना कि जो पट्टिकाएं थी कुछ प्रकार की, वो साइप्रस के द्वीप अलाशिया, ठीक है, अलाशिया से आने वाले तांबे का उल्लेख मिला है। और जो है ये जो द्वीप है ये उन, उन दिनों तांबों और टिन के व्यापार के लिए मशहूर था। लेकिन यहाँ जो है रागे का भी व्यापार होता था। क्यों? क्योंकि कांसा, औजार और हथियार बनाने के लिए एक मुख्य औद्योगिक सामग्री था और इसलिए इसके व्यापार का बहुत जो है महत्व था। और इस प्रकार मारी राज्य जो था वो सैनिक दृष्टि से उतना सबल नहीं था, लेकिन व्यापार और समृद्धि के मामले में वह जो है अद्वितीय था। ठीक है। अच्छा, मेसोपोटामिया में के नगरों की खुदाई के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए आज जो है ना मेसोपोटामिया के पुरा स्थलों के उत्खनन जो है पहले के उत्खनकों की तुलना में बहुत अधिक कुशल है। उनके कार्य की यथार्थता, परिशुद्धता, अभिलेखन का स्तर बहुत ऊंचा है और इसलिए ना अब जो है उस तरह के बड़े-बड़े इलाकों की खुदाई नहीं की जाती जैसी उर नगर में की गई थी। इसके अलावा क्या हुआ कि बहुत कम पुरातत्वविदों के पास इतनी बड़ी धनराशि होती है कि वे एक साथ खनकों के जो है बड़े दल खुदाई पर काम में लगा सके और इस प्रकार की जानकारी प्राप्त करने का तरीका बदल गया। अब इस संबंध में अबू सलाबिक, ध्यान रखेंगे अबू सलाबिक जो है इस नाम के एक छोटे से कस्बे का उदाहरण ले लेते हैं। ये कस्बा जो है 2500 ईसा पूर्व के लगभग 10 हेक्टेयर जमीन पर बसा हुआ था। इसकी आबादी 10,000 से कम थी। इसकी दीवारों की रूपरेखा की ऊपरी सतहों के सर्वप्रथम खरोच कर निकाला गया और ये जो प्रक्रिया थी इसमें टीले के ऊपरी सतह को किसी बेलचे, फावड़े, औजारों के धारदार चौड़े सिरे को जो है कुछ मिलीमीटर से खरोचा जाता था और नीचे की मिट्टी तब भी कुछ नम होती थी, है ना, ये सारी चीज़ें। अब आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं मेसोपोटामिया संस्कृति में शहरों का क्या महत्व होता था। देखिए मेसोपोटामिया जो वासी थे, वहाँ पे रहने वाले लोग थे, वो शहरी जीवन को महत्व देते थे, जहाँ अनेक समुदाय और संस्कृतियों के लोग साथ साथ रहा करते थे, ठीक है। और युद्ध में शहरों को नष्ट हो जाने के बाद वे अपने काव्यों के जरिए उन्हें याद किया करते थे। तो मेसोपोटामिया के लोग जो थे, ठीक ना, अपने नगरों पर कितना अधिक गर्व था, इस बात से सबसे अधिक मर्मस्पर्शी वर्णन हमें गिलगेमिश, ध्यान रखेंगे गिलगेमिश महाकाव्य से मिलता है। और ये काव्य जो है 12 पट्टिकाओं पर लिखा गया था और ऐसा कहा जाता है कि जो गिलगेमिश था, गिलगेमिश ने एन मरकर के कुछ समय बाद जो है उरुक नगर पर शासन किया और ये एक महान योद्धा था जिसने दूर दूर के प्रदेशों को अपने जो है अधीन कर लिया। लेकिन उसे उस समय गहरा झटका लगा जब एक उनका जो है वीर मित्र अचानक मर गया और इससे इतना दुखी हो, हो गया ना वो कि दुखी होकर वह अमृत की खोज में निकल पड़ा। उसने सागरों महासागरों को पार किया, दुनिया भर का चक्कर लगाया, मगर उसने अपने साहसिक कार्य में सफलता प्राप्त नहीं कर पाया वो।
और हार कर क्या किया गिलगमेश ने? अपने नगर उरुक लौट गया। क्या किया? अपने नगर उरुक लौट आया। और वहाँ वहाँ जब जो है अपने आप को सांत्वना देने के लिए शहर की चार दीवारी के पास आगे पीछे चहलकदमी कर रहा था, तभी उसकी नज़र उन पकी ईंटों पर पड़ी जिसने जिसने जो है, जिनसे उनकी नींव डाली गई थी, और वो भाव विभोर हो उठा। और इस प्रकार उरुक नगर की विशाल प्राचीन का पर जो है आकर उस महाकाव्य की लंबी वीरतापूर्ण और साहस भरी कथा का अंत हो गया। यहाँ पर गिलगमेश जो है एक जनजातीय योद्धा की तरह यह नहीं कहता कि उसका अंत निश्चित है, पर उसके पुत्र जो है जो जीवित रहेंगे और नगर जो है इस नगर का आनंद लेंगे, है ना। तो इस प्रकार उसे अपने नगर में ही सांत्वना मिलती है और जो है जिसे उसकी प्यारी प्रजा ने ही बनाया था। तो आज के लिए इतना ही। लेखन कला की देन और इस जो है पाठ का क्वेश्चन आंसर जो है हम अगले पार्ट में लगा के ख़त्म कर देंगे इस चैप्टर को। आज थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए आज थोड़ा टाइम का शॉर्टेज की वजह से आ, कम मिनट का ही वीडियो बना रही हूँ। कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर ले, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much.